हेलो दोस्तों, Work From Home यानी कि घर से काम पर Avyud academy के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम उन डिसएडवांटेजेस यानी कि जो समस्याएँ आती हैं Work From Home से जुड़े हुए काम से, उस पर चर्चा करने जा रहे हैं। बस आप बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक, ताकि आपको Work From Home और पार्ट टाइम जॉब पर आपको सबसे ऑथेंटिक और सटीक जानकारी मिल सके। हाँ दोस्तों, एक बात और, हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी वीडियोस के लिंक डाल दिया है जो कि Avyud academy ने बनाए हैं Work From Home और part time jobs पे। आप उन्हें जरूर देखें। घर से काम करने के जहां कई एडवांटेजेस हैं, वहीं कई डिसएडवांटेजेस भी हैं। घर से काम करने के मानसिक स्वास्थ्य और वित्तीय लाभ तो होता ही है, जिसकी कोई भी अनदेखी नहीं कर सकता है, पर साथ ही इसके बहुत से नुकसान भी हैं जिनका हम अनदेखा नहीं कर सकते। घर से काम करते हुए जो सबसे ज़रूरी बात है वह है कि हम इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बीच में हम संतुलन बनाएं, ताकि हम घर से काम करते समय ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा पाएं। जो प्रोफेशनल डिसएडवांटेजेस को जान जाते हैं वे उसे ओवरकम करते हैं, पर काम करते हैं और अपने प्रोडक्टिविटी को बढ़ाते हैं। तो आइए घर से काम करने से जुड़े डिसएडवांटेजेस यानी कि उसके जो नुकसान हैं उस पर चर्चा शुरू करते हैं। सबसे पहला नुकसान जो है या जो लोग महसूस करते हैं वह है आइसोलेशन या अकेलापन। अक्सर लोग जो घर से काम करते हैं वह अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं या शिकायत करते हैं। वह अपने कोवर्कर्स और बॉसेस से नहीं मिल पाते और साथ ही ऑफिस जो है उनके लिए दोस्त बनाने और अन्य लोगों से मिलने का एक बढ़िया स्थान होता है, और जब वो वहाँ नहीं जा पाते तो वो नए दोस्ती नहीं कर पाते, अन्य लोगों से मिल नहीं पाते और अपने आप को अपने कोवर्कर से कट ऑफ समझते हैं और अपने आप को आइसोलेटेड मानते हैं। दूसरा डिसएडवांटेज है परफॉर्मेंस का मॉनिटरिंग करना। जो मैनेजर्स और सुपरवाइजर होते हैं वो अपने स्टाफ की उतनी अच्छी मॉनिटरिंग नहीं कर पाते या उन्हें मॉनिटरिंग में दिक्कत आती है जब कोई आदमी घर से काम करता है। और यह भी मुश्किल हो जाता है कि जब कोई काम जिसमें कि बैकग्राउंड ड्यूटीज रिक्वायर्ड हो या बैकग्राउंड काम बहुत सारा रिक्वायर्ड होता है, उसकी मॉनिटरिंग उतनी सफलतापूर्वक नहीं हो पाती है, क्योंकि हम बैकग्राउंड ड्यूटीज और बैकग्राउंड वर्क का मॉनिटरिंग उतना अच्छा ऑनलाइन नहीं कर पाते हैं।
एक और जो मुश्किल जो आती है घर से काम करने में, वह है कि हम घर और काम के बीच में फ़र्क नहीं कर पाते हैं और हम चाहे अनचाहे घर और समाज के कई काम में इन्वॉल्व हो जाते हैं और इसका सीधा असर हमारे काम के प्रोडक्टिविटी पे होता है। ज़्यादा हमारा डिस्ट्रैक्शन होता है जब हम घर से काम करते हैं। जब हम घर से काम करते हैं तो हमारे काम में डिस्ट्रैक्शन की संभावना बढ़ जाती है। ये डिस्टर्बेंसेस जो हैं वो हमारे पड़ोसी के चलते हो सकते हैं, हमारे दोस्तों के चलते हो सकते हैं, परिवार के लोगों के चल चलते भी हो सकते हैं या अन्य कई और कारणों से भी हो सकते हैं। घर से जब हम काम करते हैं तो ऐसा लगता है कि काम कभी ख़त्म ही नहीं होता। हम खुद भी टेम्पटेड होते हैं कि हम जो है एंडलेसली काम करके जो परफॉर्मेंस है उसका अपने ऑफिस के जो बॉस हैं, मॉनिटर हैं, जिनको हम काम करके दे रहे हैं, उनको अपने परफॉर्मेंस का एक बहुत बड़ा उदाहरण प्रस्तुत करें ताकि हम घर से काम करने का हमें मौका मिलता रहे और हम उन लोगों से अपने आप को ज़्यादा सिद्ध कर सकें जो ऑफिस से काम कर रहे हैं। नुकसान या एक और डिसएडवांटेज जो Work From Home से जुड़ा होता है वो है कि हमारा टेलीकम्युनिकेशन यानी कि टेलीफोन का बिल बहुत बढ़ जाता है। चूँकि हम घर से काम कर रहे होते हैं और काम करने के लिए हमें इंटरनेट और लोगों से बात करने के लिए टेलीफोन की आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए हमारा टेलीफोन का बिल बढ़ जाता है, नेट का बिल बढ़ जाता है। तो ये एक जो समस्या आती है वो घर से काम करने पे आती है क्योंकि इससे हमारा फाइनेंशियल बर्डन बढ़ता है। दूसरा जो हमें एक और समस्या का या डिसएडवांटेज का सामना करना पड़ता है जब हम घर से काम करते हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्विंग का होता है। जब हम कोई भी काम करते हैं तो ऑफिस में जो हमारी टीम है, जो हमारे कोवर्कर्स हैं, कुलीग्स हैं, चाहे जो प्रॉब्लम सॉल्व करने वाली जो टीम है, वो पास नहीं होती। इसलिए हमें बार-बार उनको फ़ोन करके संपर्क करना पड़ता है, ईमेल करके संपर्क करना पड़ता है। वो हमारे पास आवाज़ की दूरी पे नहीं होते कि हम जस्ट उनसे जाके मिल लें या उनको आवाज़ देकर अपने पास बुला लें या वो तुरंत हमारे हाथ पकड़ के हमारा प्रॉब्लम सॉल्व कर दें। तो ये प्रॉब्लम सॉल्विंग में एक दिक्कत आती है, कठिनाई आती है, जो कि हम जब घर से काम करते हैं तो ये एक अहम मुश्किल का सामना करना पड़ता है। एक और समस्या और कठिनाई जो आती है वो स्टाफ और टीम जो है उसका इंटीग्रेशन में, यानी उसमें एक तत्व लाने में, यानी इंटीग्रेशन में थोड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि टीम का आपस में उतना कम्युनिकेशन नहीं हो पाता, उनमें एक टीम स्पिरिट नहीं डेवलप हो पाता, क्योंकि जो लोग घर से काम करते हैं वो उतना उनसे मिलते जुलते नहीं हैं, तो उनके साथ एक उनका अपना रेपो नहीं उतना बिल्ड हो पाता जितना कि ऑफिस में काम करने से है। तो ये भी एक कठिनाई आती है। घर से काम करने में एक और कठिनाई जो आती है वह है कि हमारा ऑफिस जैसा रूटीन को फॉलो करना। हम घर में जब काम करते हैं तो हम एक रूटीन को नहीं फॉलो कर पाते। हम काफ़ी ईज में रहते हैं, हम घर में कहीं भी बैठ के काम करना शुरू कर देते हैं, हम किसी भी कपड़े में शुरू कर देते हैं, कहीं भी ब्रेक ले लेते हैं, किसी से भी बात करने लगते हैं। तो इस हालात को अगर आप देखेंगे तो एक घर से काम करने में हमें एक ऑफिस का रूटीन नहीं डेवलप कर पाते। इसलिए जो सबसे अहम बात है कि हमें एक ऑफिस टाइप रूटीन, एक ऑफिस टाइप एनवायरनमेंट भी अपने घर में डेवलप करना चाहिए ताकि हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ सके। घर से काम करने से हमारा कोई मॉनिटर या सुपरवाइजर नहीं होता और घर से काम करने और ऑफिस जैसी एनर्जी भी नहीं होती। तो जैसे आप जान रहे हो कि घर से हमारे ऊपर कोई मॉनिटर नहीं होता, कोई सुपरवाइजर नहीं होता, तो हमारी एनर्जी भी वैसी नहीं रहती है जैसा हमारी ऑफिस में होती है। और इन सभी डिसएडवांटेजेस के चलते हमारा काम और प्रोडक्टिविटी जो है वो स्लो हो जाता है। तो दोस्तों, हमें आशा है कि आप इन डिसएडवांटेजेस को जान गए होंगे जो एक घर से काम करने में आपको फेस करना पड़ता है और आपका कंसंट्रेशन लेवल घटता है, प्रोडक्टिविटी घटता है। तो आप अगर इन डिसएडवांटेजेस पे काम करेंगे, अपन ओवरकम करेंगे इन डिसएडवांटेजेस को, तो आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा घर से काम करने में और आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के भेजें। आपके कमेंट से हम और भी फ्रूटफुल वीडियो आपके लिए बना पाएंगे। अपने क्वेश्चन भी कमेंट बॉक्स में लिख के भेजें, हम उनका सबसे ऑथेंटिक आंसर अपने नेक्स्ट वीडियो में देने की पूरी कोशिश करेंगे अपने रिसर्च टीम की मदद। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।